Basic empowerment का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Basic empowerment को हिंदी में आप बुनियादी सशक्तिकरण कह सकते हैं और बुनियादी सशक्तिकरण या Basic empowerment का मतलब होता है कि जब कोई भी इंडिविजुअल यानी कि जब कोई भी व्यक्ति या कोई भी समुदाय या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अपने बुनियादी विकास के लिए जो भी कदम उठाता है या अपने आप को और बेहतर बनाने के लिए या अपने आप को और सशक्त बनाने के लिए जो भी कदम उठाता है तो उन कदमों को Basic empowerment कह सकते हैं या बुनियादी सशक्तिकरण कह सकते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहें कि शिक्षा और स्वास्थ्य देखभाल तक पहुंच बुनियादी सशक्तिकरण के मूल घटक हैं, तो आप कह सकते हैं access to education and health care are fundamental components of basic empowerment. या अगर आप ये कहना चाहें कि बुनियादी सशक्तिकरण कार्यक्रमों का उद्देश्य प्रतिभागियों के बीच आत्मसम्मान और आत्मविश्वास को बढ़ाना है, तो आप कह सकते हैं basic empowerment programs aim to enhance self esteem and confidence among participants.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।